सोशल मीडिया पर एक दावा वाइरल है इस समीधान में कहा गया है कि पृति एक भारती नागरिक को हिंदी और संस्कृत भासा पढ़ना और लिखना आना चाहिए सुप्रीम कोट के वकील अश्विनी उपाद्याय ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक पोस्ट किया और लिखा बाबा साहब संस्कृत को राजभाशा बनाना चाहते थे लेकिन उनका प्रस्ताव पारित नहीं हो सका वहीं कई अन्य सोशल मीडिया यूजर्स ने भी पोस्ट शेयर कर इसी तरह के दावे किये वाइरल दावे की जाँच के लिए डीफरेक टीम ने इस संदर्भ में गूगल पर कुछ कीवर्ट सर्च किये इस दोरान टीम को कुछ मीडिया रिपोर्ट्स मिली इंडियन एक्सप्रेस ने अपने लेख में बताया है कि पूरे देश में 100 से अधिक भाषाएं और 270 मात्र भाषाएं बोली जाती है हालां कि सविधान किसी एक भाषा को भारत की राष्ट्य भाषा के रूप में सूची बद नहीं करता है अनुच्छे 349 संग की आधिकारिक भाषा के खंड एक में कहा गया है संग की आधिकारिक भाषा देवनागरी लिपी में हिंदी होगी और संग के आधिकारिक उदेशियों के लिए उपयोग किये जाने वाले आंकडों का रूप अंतर राष्ट्य होगा अनुच्छे 351 हिंदी भाषा के विकास के लिए गिसा निर्देश में कहा गया है ये संग का करतविये है कि वे हिंदी भाषा के पिरसार को बढ़ावा दे और इसके विकास को सुझचित करे ताकि ये भारत की समगर संस्कृति के सभी तद्वों के लिए अभिव्यक्ति के माध्यम के रूप में काम कर सकें बीबी सी हिंदी द्वारा पिलकाशिक एक लेक के अनुसार 14 सितंबर 1949 को भारतिय समग्धान ने अनुच्छे 343 से 351 के माध्यम से हिंदी को राष्ट भाषा का दर्जा नहीं दिया बलकि राजभाषा के रूप में दर्जा दिया 1960 के दशक में गएर हिंदी भाषी राज़ियों में कई हिंसक जड़कों के बाद संसतने राष्ट भाषा का विचार प्याग दिया भारत भाषाई भी विधता वाला देश है डी फ्रेक टीम ने इस फैक्ट चेक में पाया है इस समीधान के अनुसार फिरतियेक भारती नागरिक के लिए हिंदी और संस्कुरत में पढ़ना और लिखना अनिवारी नहीं है भारत का समिधान हिंदी और संस्किरत सही 22 भाषाओं को मान्यता देता है और राजियों को अपनी आधिकारिक भाषाओं निर्दिष्ट करने का अधिकार देता है केंदर सरकार के आधिकारिक उद्देशियों के लिए हिंदी के उपयोग का उलेख भारतिय समिधान के अनुचे 343 में किया गया है डीफरेक के इस फैक चेक से साफ है कि समिधान के मताबिक हिंदी और संस्कृत में लिखना पढ़ना अनिवारिय नहीं है इसलिए यूजर्स दुआरा किये गए दावे ब्रहामक और गलत है